राधे राधे फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में परोजन का थापा यानी कि छठी का थापा कैसे मांडा जाता है उसके विषय में बताऊंगी। परोजन का थापा एक माता पिता के जितने लड़के होते हैं उस हिसाब से छठी का थापा मांडते हैं। जैसे कि जिन माता पिता के एक लड़का है तो एक थापा मांडेंगे, और यदि दो लड़के हैं तो दो थापा मांडेंगे, और यदि तीन लड़के हैं तो हम चार थापा मांडेंगे। थापा मांडने वास्ते अच्छा वार और दिन देखकर रात में आधी कटोरी चावल व एक हल्दी की गांठ भिजा देंगे। फिर सुबह दूसरे दिन हल्दी को थोड़ा कूटकर मिक्सी में चावल व हल्दी को पीसकर एक कटोरी में रख लेंगे। इस मिक्सचर को हम रापड़ कहते हैं। एक कटोरी में गैरू भिजा के रख लेंगे, एक कटोरी में रोली और एक कटोरी में मेहंदी भिजा के रख लेंगे। फिर एक गत्ता में पीला कागज़ से मांड लेंगे, फिर गैरू से मांड लेंगे। उसके पश्चात रापण से बीच में एक टीकी देंगे, वह पांच लाइन बनाएंगे। इस तरह बिंदी और पांच लाइन को लेकर छः हो गई। अब छठी लाइन में कंगूरा बनाएंगे। सब हो जाने के बाद रोली और मेहंदी की टीकी सब लाइन व कंगूरा में लगाएंगे। अंत में बीच में एक चांदी का सिक्का, फिर उसके ऊपर एक सुपारी चिपकाएंगे और नाल की जोड़ी लगाएंगे। इस तरह थापा तैयार करते हैं। थापा हम अपनी बहन बेटियों से मंडवाते हैं, उन्हें भी थापा का नेक ज़रूर देना चाहिए। उसके लिए आप आधा घट में चीनी भरकर पैक कर लें या फिर गुड़ की डली को पैक कर लें। साथ में अपनी श्रद्धा अनुसार रुपये का एक लिफाफा देना चाहिए। यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।